Hello friends, welcome again to my channel. As you know, I am Devika, your दोस्त एंड होस्ट। और जैसा कि थंबनेल देखकर आप लोग समझ गए होंगे कि आज का वीडियो होने वाला है HSSC GD constable examination और वैकेंसी के बारे में। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इसका पूरा सिलेबस, इसके एग्ज़ाम डेट्स, कब से फॉर्म सबमिट होंगे और कब तक इसकी लास्ट डेट रहेगी, इसकी फॉर्म फीस क्या है, क्या इसके लिए फिजिकल क्वालिफिकेशंस होंगी और क्या क्या इसके एग्ज़ाम्स के प्रोसेस होंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के चलते हैं मेरे फ़ोन के स्क्रीन पे। Let's start.
यहाँ मैंने जो ऑफिशियल Notification आया हुआ है उसका पीडीएफ डाउनलोड कर रखा है। ये पीडीएफ है 11 पेज का और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन पंचकुला के द्वारा ये पीडीएफ निकाला गया है, ये Notification निकाला गया है और 30 दिसंबर 2020 को ये Notification आया था। इसमें फॉर्म भरने हम लोग 11 जनवरी से स्टार्ट कर सकते हैं, मतलब कल से ही आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हो अपने। तो बिना किसी देरी के जल्दी कीजिए और इसकी लास्ट डेट जो रहेगी वो रहेगी 10 फरवरी। वहीं आप एक्स्ट्रा फीस डिपॉजिट करवाकर इसको 13 फरवरी तक भी जमा करवा सकते हैं अपने फॉर्म्स को। तो मतलब आपके पास एक महीने का टाइम है इसको अप्लाई करने के लिए। नेक्स्ट इसमें देखते हैं पोस्ट। तो इसमें 7298 पोस्ट के लिए हरियाणा पुलिस जीडी कांस्टेबल के लिए ये वैकेंसी निकली है। इसमें पोस्ट और क्वालिफिकेशन जो है वो है 5500 पोस्ट है मेल कांस्टेबल्स के लिए जर्नल ड्यूटी के लिए। इसमें जर्नल में है 1980, एससी में 990 और ऐसे ही अदर कैटेगरीज के लिए यहाँ पर सारी कितनी पोस्ट है वो बता रखी हैं। फीमेल जो हैं उनके लिए दो टाइप की यहाँ पर जॉब है, पहली है जर्नल ड्यूटी के लिए, दूसरी है Durga Shakti के लिए। तो यहाँ पर टोटल ये सत्रह सौ के अठारह सौ के करीब पोस्ट हैं फीमेल कांस्टेबल्स के लिए। ग्यारह सौ पोस्ट जो हैं वो जर्नल ड्यूटी के लिए हैं और इसमें है जर्नल के लिए तीन सौ अठानवे, एस सी के लिए एक सौ अठानवे और वहीं Durga Shakti पुलिस के लिए हैं यहाँ पर छः सौ अट्ठानवे पोस्ट, जिसमें जर्नल के लिए दो सौ बावन पोस्ट हैं, एससी के लिए एक सौ पच्चीस पोस्ट हैं और ऐसे ही इनकी अदर कैटेगरीज के बारे में आगे डिटेल से यहाँ पर बताया हुआ है एक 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 सब के बारे में कि कौन सी कैटेगरी के लोग कितना कर सकते हैं इसमें अप्लाई, कितने लोगों की इसमें पोस्ट में ज़रूरत है पोस्ट के लिए। और अब इसमें एजुकेशन की बात करते हैं तो एजुकेशन यहाँ पर आपसे मांगा गया है ओनली ट्वेल्थ क्लास। जी हाँ, ट्वेल्थ क्लास आपको किसी भी इंस्टीट्यूट से पास होना है, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड एजुकेशन बोर्ड से आपको ये क्लियर किया हुआ होना चाहिए। और मैट्रिक में आपके पास में हिंदी और संस्कृत में से किसी भी एक सब्जेक्ट का होना कंपलसरी है। एजुकेशन सिर्फ इसमें यही मांगा गया है आपसे। इसके अलावा नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें जो हमारा पीएमटी होता है, फिज़िकल मेज़रमेंट जो होता है, उसके लिए मेल कैंडिडेट्स हैं उनकी हाइट आपको चाहिए 170 सेंटीमीटर जर्नल के लिए और 168 सेंटीमीटर चाहिएगी अदर कैटेगरी के लिए। वहीं इनका चेस्ट का साइज़ रहेगा तिरासी सेंटीमीटर से सतासी सेंटीमीटर जनरल कैटेगरी वालों के लिए और जो अदर कैटेगरी के लिए हैं उनमें है इक्यासी सेंटीमीटर से पिचासी सेंटीमीटर अदर कैटेगरी के लिए। यहाँ पर इनको चार सेंटीमीटर की छूट दी हुई है और जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनका चेस्ट का साइज़ नहीं लिया जाता है और इनकी हाइट जो होगी वो एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर होगी जनरल कैटेगरी वालों के लिए और एक सौ छप्पन सेंटीमीटर होगी अदर कैटेगरी वालों के लिए। और इसमें हमारी जो यहाँ एक नोट दिखाई दे रहा है कि फ़िज़िकल मेज़रमेंट टेस्ट जो है वो सिर्फ क्वालिफाइंग होगा, उसके कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं जुड़े होंगे। फिर बात कर लेते हैं एज की। यहाँ 18 से 25 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, मतलब या तो आप 18 के हो गए हो या 25 से ऊपर के नहीं होने चाहिए, तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। और ये जो आपकी एज है ये 1 दिसंबर 2020 तक ही होनी चाहिए वैलिड। उसके बाद है जो एक्स सर्विसमैन हैं उनके लिए भी यहाँ एक दिया गया हुआ है कि 4 साल से ही रिटायर्ड हों वो, मतलब कि पिछले 4 सालों में अगर वो रिटायर्ड हुए हैं तो ही उन्हें यह सर्विस मिल सकती है, अदरवाइज़ वो लोग यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते। तो जब इतना कुछ जान लिया तो जाहिर सी बात है सैलरी का सबके मन में सवाल उठता ही है। तो यहाँ इन्होंने सैलरी के बारे में भी बता रखा है पे स्केल। तो यहाँ आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक की जो सैलरी है वो दी जाएगी और मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छी सैलरी है। उसके बाद में हम बात करते हैं यहाँ पर आपकी क्या-क्या फ़ीस रहेगी, फ़ीस की डिटेल्स के बारे में आगे बात करते हैं। यहाँ जो ये टेस्ट रहेगा, ये जो भी इसके फ़िज़िकल के टाइप रहेंगे वो 4 चरणों में ये भर्ती कंप्लीट होगी। सबसे पहले यहाँ पर होगा आपका रिटन टेस्ट जो ओ एम आर बेस्ड होगा, उसके बाद में आएगा physical screening test, physical measurement और उसके बाद आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो 4 तरीकों से ये आपका कंप्लीट होगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं फ़ीस की डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ जो जनरल कैटेगरी के मेल और फीमेल हैं हरियाणा से बाहर के, उनके लिए यहाँ पर सौ रुपये फ़ीस चार्ज की जाएगी और हरियाणा के जो मेल हैं उनके लिए सौ रुपये ही रहेगा और फीमेल्स के लिए यहाँ पचास रुपये दिए गए हैं जनरल कैटेगरी वालों के लिए। वहीं इसके अलावा जो बाकी कैटेगरीज़ के हैं उनके लिए मेल के लिए पच्चीस रुपये और फीमेल के लिए तेरह रुपये ही लगेंगे और एक्स सर्विसमैन जो हैं उनके लिए यहाँ पर नो चार्जेस रहेगा, कोई चार्जेस उनसे नहीं लिया जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं इसका सिलेक्शन की प्रोसेस, एग्जामिनेशन और इसका सिलेबस। तो इसमें दिखाया गया है जैसे कि कि यहाँ पर आपका जो पेपर होगा वो सौ नंबर का होगा, जिसमें से अस्सी नंबर आपके होंगे रिटन टेस्ट के और बीस नंबर आपको अदर क्वालिफिकेशंस के लिए दिए जाएंगे।
अस्सी नंबर का जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें आपके सौ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे और आपको आ, हर क्वेश्चन के लिए एक, हर सही क्वेश्चन के लिए ज़ीरो पॉइंट एट मार्क्स दिए जाएंगे। इसमें आपके पास टाइम होगा नाइन्टी मिनट्स का, मतलब डेढ़ घंटे का। और जैसा कि यहाँ दिखाया हुआ है, will each correct answer will get zero point eight marks, there will be no negative marking for wrong answer. तो ये सबसे मेरे को अच्छा पॉइंट लगा कि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। बहुत से लोगों के मन में ये डाउट होता है कि नेगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी, तो ये मेरे को सबसे अच्छी चीज़ लगी कि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तो आप तसल्ली से सारे आंसर्स को टिक करके आ सकते हो। और जो पेपर होगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ही होगा, तो इसके लिए भी आपको वरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं इसमें जो फिज़िकल स्क्रीनिंग टेस्ट जो दिया हुआ है वो क्या है। तो फिज़िकल स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आपको यहाँ पर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि क्या-क्या इसमें फिज़िकल स्क्रीनिंग लेंगे वो लोग, हाइट और चेस्ट गर्ल्स का और बॉयज़ का मैंने आपको दोनों के लिए मैंने बता दिया है कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन होगी। और ये जो टेस्ट होगा फिज़िकल स्क्रीनिंग वाला, ये सात चरणों में कंप्लीट होगा, तो सात बार कैंडिडेट्स को इसमें बुलाया जाएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके सिलेबस की। तो सिलेबस जो रहेगा वो इसमें रहेगा general studies, general science, current affair, general reasoning, mental aptitude, numerical ability, agriculture, animal husbandry, other relevant fields और ट्रेड्स के बारे में। और यहाँ पर दस क्वेश्चन जो हैं वो आपके कंप्यूटर के नॉलेज के अकॉर्डिंग होंगे। तो ये आपका एक सिंपल सा सिलेबस है इसका, जो हर एग्ज़ाम पेपर के लिए ही दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपका होगा फिज़िकल स्क्रीनिंग टेस्ट। तो फिज़िकल स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आपको यहाँ पर मेल कैंडिडेट हैं उनको रेस करनी होगी ढाई किलोमीटर की बारह मिनट में। वहीं जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनको एक किलोमीटर की ही रेस करनी है छः मिनट में। मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छा टाइम होता है। और उसके अलावा जो एक्स सर्विसमैन हैं उनको भी एक किलोमीटर की ही रेस करनी है और उनको टाइम दिया जाएगा पाँच मिनट का। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट, उसके बाद फिजिकल मेजरमेंट वाला टेस्ट आएगा जिसमें आपकी हाइट और वेट के बारे में पता चलेगा। उसके बाद आएगा डॉक्यूमेंट सिक्योरिटी या वेरिफिकेशन के बारे में। और यहाँ पर अब आगे इसमें जो मैंने बताया था कि सौ नंबर का पेपर होगा, बीस नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे, तो एडिशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर टेन परसेंट जो वेटेज होगा वो होगा एजुकेशन को। मतलब अगर आपके पास आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, ग्रेजुएशन की डिग्री अगर आपके पास है तो चार मार्क्स आपको उसके लिए दिए जाएंगे। वहीं अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है तो तीन नंबर प्लस और उसके लिए दिए जाएंगे। तो इस तरह से अगर अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो आपको सात नंबर मिल जाएंगे। वहीं एनसीसी जो सर्टिफिकेट होते हैं उसके लिए भी मैक्सिमम आपको तीन नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे। जैसे कि आपको पता ही है कि एनसीसी सर्टिफिकेट ए, बी और सी तीन लेवल के होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आपको एक, दो और तीन यहाँ पर मार्क्स दिए जाएंगे एनसीसी सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। तो ये दस नंबर आपको एजुकेशन के अकॉर्डिंग मिलेंगे अपनी। और वहीं पर जो नेक्स्ट जो दस नंबर का वेटेज होता है वो आपको दिया जाता है फैमिली बैकग्राउंड के आधार पर। मतलब कि अगर फर्स्ट जो फाइव नंबर है यहाँ दिखा रखा है जैसा कि इस पीडीएफ में या Notification में कि अगर आपका फैमिली में से कोई भी आपके रिलेटिव जैसे फादर, मदर, आपका स्पाउस, ब्रदर या आपका सन कोई भी अगर है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में तो उसको उसके आपको पाँच नंबर दिए जाएंगे। पाँच नंबर आपको अदर क्वालिटीज़ के लिए दिए जाएंगे। यहाँ पर इसकी एग्ज़ाम डेट है वो भी बता दी गई है, जो 27 मार्च 2021 से 28 मार्च 2021 के बीच में ही होंगे। तो तैयारी शुरू कर दीजिए।
आई होप आपको ये सारी डिटेल्स समझ में आ गई होंगी, लेकिन अगर फिर भी आपके कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। आ, मैं डेफिनेटली आपके कमेंट्स का जवाब दूंगी। और अगर ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल रहा है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.